एपिसोड में reliance infra स्टॉक को डिस्कस करेंगे, क्योंकि reliance infra में रिसेंट में ही हमने फंड रेज की खबर तो सुने, लेकिन अगेन एक अक्टूबर को एक बोर्ड की मीटिंग है जहां फंड रेज को लेकर के एक बड़ा निर्णय लेना है। तो एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले प्रीमियम टेलीग्राम यहाँ देखेंगे, बिल्कुल FREE है प्रीमियम टेलीग्राम, उसको ज्वाइन करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। यहाँ देखेंगे company will held Tuesday one October, first October को approve raising of long term resource from domestic और ग्लोबल मार्केट, जिसका इक्विटी शेयर जो है कंपनी इक्विटी शेयर इशू करेगी, या तो इक्विटी शेयर को वारंट कर सकती है, या फिर प्रेफरेंशियल इशू हो सकता है, क्यूआईपी हो सकता है, राइट इशू हो सकता है, फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड्स हो सकता है, कुछ भी माध्यम हो, लेकिन कंपनी यहाँ इक्विटी के बदले फंड रेज करने का सोच रही है। रिसेंट के डिलीवरी तो बेटर रहे ही हैं, स्टॉक के टेक्निकल ट्रेंड भी आउट परफॉर्मर रहा है और रिसेंट में ही कंपनी ने 3000 करोड़ के प्रेफरेंशियल इशू करे थे, three thousand fourteen crore rupees raise करा था, 12.56 करोड़ जो इक्विटी है वो कंपनी ने इशू करे थे। इस समय जो यहाँ देखेंगे reliance infra का अगर मैं वॉल्यूम दिखाऊं, reliance infra यहाँ देखेंगे R E L I Reliance industry, R E L I A N C E और आगे इंफ्रा, ये reliance infra इक्विटी। हाँ, लास्ट वॉल्यूम अगर इस स्टॉक में देखेंगे तो वन करोड़ ट्वेंटी थ्री लाख का, और हिस्टोरिकल डाटा देखें तो कंटिन्यूस वॉल्यूम बेटर रहा है, वन करोड़ के ऊपर रहा है। यहाँ मैं एक बार आपको टेक्निकल ट्रेंड दिखाता हूँ। ये तो वीकली टाइम फ्रेम का ट्रेंड है, जहां हमने इस स्टॉक का ब्रेकआउट जो देखा था वो लगभग लगभग यहाँ देखेंगे तो 300 से 310 के बीच में देखा था। यहाँ से स्टॉक ने 350 तक के लेवल टच करे, रिट्रेसमेंट के लिए आया है। इस समय हमारे लिए जो सपोर्ट होना चाहिए, जो ऑलरेडी लॉन्ग है वो इस समय चाहें तो 264 जैसा, 264 जैसा एसएल को आप चाहें तो ये वाला यहाँ के नीचे आएगा तभी वीकनेस है, ये एक रिट्रेसमेंट है। और यहाँ से अगेन ये स्टॉक को अगर मंथली टाइम फ्रेम पे देखें तो लगभग लगभग 480, 540 जैसे लेवल्स के लिए ऊपर जा सकता है। और 264 के नीचे आया तो व्यू इनवैलिड है, क्योंकि फंड रेज को लेकर के अगेन मीटिंग है, तो आपको इस समय इसको।